मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मेरा नाम है वैभव और आज हम पढ़ेंगे कक्षा 11 केमिस्ट्री का chapter number 4 chemical bonding and molecular structure, जिसे हम रासायनिक आबंधन तथा आणविक संरचना के नाम से भी जानते हैं। आज हम इसके छठे भाग पर दृष्टि डालेंगे। तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं। हम्म, तो आज हम पढ़ेंगे उदाहरण नंबर 4.3 और फिर उदाहरण नंबर 4.4 और अंत में आवर्त आबंध ध्रुवणता, जो कि आपकी पुस्तक में 4.3.6 पर दी हुई है, इस पे भी चर्चा करेंगे। तो चलिए उदाहरण 4.3, कार्बोनेट आयन जो CO3 two minus ion है, इसकी संरचना की व्याख्या अनुनाद द्वारा कीजिए, है ना। हमें ये जो CO3 two minus ion है इसकी संरचना की व्याख्या करनी है, किसके द्वारा? अनुनाद द्वारा। ठीक है, तो चलिए हल देखते हैं। कार्बन तथा ऑक्सीजन परमाणुओं के मध्य दो एकल आबंध तथा एक द्वि आबंध वाली लुईस संरचना कार्बोनेट आयन की वास्तविक संरचना को निरूपित करने के लिए अपर्याप्त है। ठीक है, हमें पता है कि जो कार्बोनेट आयन है उसमें एक कार्बन होता है और तीन हमारे पास ऑक्सीजन के परमाणु होते हैं, है ना, जिसमें कार्बन एक ऑक्सीजन के परमाणु के साथ द्वि आबंध बनाता है और बाकी दोनों के साथ एकल आबंध बनाता है। परंतु ये जो एक लुईस संरचना है यह इसे निरूपित करने के लिए पर्याप्त नहीं है। क्यों? क्योंकि इसके अनुसार तीन कार्बन ऑक्सीजन आबंधों की लंबाई भिन्न होनी चाहिए, है ना, क्योंकि यहाँ द्वि आबंध है, यहाँ एकल आबंध है, तो ये भिन्न होनी चाहिए। परंतु प्रायोगिक परिणामों के अनुसार कार्बोनेट आयन के तीनों कार्बन ऑक्सीजन आबंधों की लंबाई समान होती है। ठीक है, अतः कार्बोनेट आयन की वास्तविक संरचना को निम्नलिखित तीन विहित संरचनाओं के अनुनाद संकर के रूप में दर्शाया जा सकता है। ठीक है, क्योंकि ये देखो यहाँ द्वि आबंध है, ये एकल आबंध है, तो जो आबंध लंबाई है वो अलग अलग होनी चाहिए थी, परंतु हमें पता चला प्रयोग के द्वारा कि जो इन तीनों की आबंध लंबाई है ये बराबर है, है ना, अर्थात सिर्फ एक लुईस संरचना से हम इसे निरूपित नहीं कर सकते, है ना। तो इसके लिए हम इन विहित संरचनाओं का प्रयोग करते हैं। जैसे कि तीन स्थितियां हो सकती हैं। पहले कि द्वि आबंध इस वाले ऑक्सीजन के साथ हो, है ना, कार्बन और ऑक्सीजन में जो द्वि आबंध हो इस वाले ऑक्सीजन के साथ हो, या फिर ऐसा भी हो सकता है कि जो द्वि आबंध है इस वाले ऑक्सीजन के साथ हो, तो ये दूसरी विहित संरचना है, या फिर इस वाले के साथ हो सकती है, तो ये तीसरी विहित संरचना है। ठीक है, इतना समझ आ गया, तो हम आगे चलते हैं। चलो अब हम देखेंगे उदाहरण 4.2, CO2 अणु की संरचना की व्याख्या करें। हमें जो कार्बन डाइऑक्साइड का अणु है इसकी संरचना की व्याख्या करनी है। तो चलिए हल देखते हैं। CO2 के अणु में कार्बन ऑक्सीजन आबंध की लंबाई का प्रायोगिक मान 115 पिकोमीटर है। ठीक है, जो कार्बन डाइऑक्साइड है इसके अणु में कार्बन और ऑक्सीजन आबंध की जो लंबाई है उसका प्रायोगिक मान 115 पिकोमीटर है। सामान्य कार्बन ऑक्सीजन द्वि आबंध तथा कार्बन ऑक्सीजन त्रि आबंध की लंबाई क्रमशः 121 पिकोमीटर तथा 110 पिकोमीटर है। और जो सामान्य ऑक्सीजन द्वि आबंध और कार्बन ऑक्सीजन द्विआबंध और कार्बन ऑक्सीजन त्रिआबंध की जो लंबाई है वह 121 पिकोमीटर तथा 110 पिकोमीटर होती है। CO2 में कार्बन ऑक्सीजन आबंध की लंबाई 115 पिकोमीटर है, जो कि सामान्य लंबाई के बीच की होती है। ठीक है, हमें प्रयोग में 115 पिकोमीटर पाए पता चली, जबकि जो सामान्य ऑक्सीजन की द्विआबंध की लंबाई 121 और त्रिआबंध की 110 पिकोमीटर होती है है ना। और CO2 में कितनी 115 पिकोमीटर पाई जा रही है, जो कि सामान्य लंबाई के बीच की होती है। इससे यह स्पष्ट होता है कि CO2 अणु की वास्तविक संरचना को केवल एक लुईस संरचना के आधार पर प्रदर्शित नहीं किया जा सकता, है ना। इसमें विहित संरचनाएं भी होंगी। अतः यह आवश्यक हो जाता है कि इसके लिए एक से अधिक लुईस संरचनाएं लिखी जाएं तथा CO2 की संरचना को इन विहित संरचनाओं के संकर के रूप में प्रदर्शित किया जा सकता है, है ना। ये पहला है जहाँ पे चार हमारे पास कार्बन के इलेक्ट्रॉन है और छह छह ऑक्सीजन के हैं। इसे हम ऐसे भी निरूपित कर सकते हैं कि कार्बन है, है ना, ये त्रिआबंध बना रहा है इस वाले ऑक्सीजन के साथ, और इस ऑक्सीजन पे एक प्लस का साइन है, है ना, एक धनात्मक चार्ज है। क्यों? क्योंकि उसने एक इलेक्ट्रॉन यहाँ पे दे रखा है और इसमें ऋणात्मक है क्योंकि इसने एक इलेक्ट्रॉन ले रखा है। या फिर हम इसका उल्टा भी हो सकता है कि ये वाला इस पे प्लस चार्ज हो और इस वाले ऑक्सीजन पे जो ऋणात्मक चार्ज हो, है ना। तो इन्हें इन तीन विहित संरचनाओं के संकर से हम निरूपित कर सकते हैं। ठीक है, इतना समझ आ गया तो हम आगे चलते हैं। सामान्य रूप से यह कहा जा सकता है कि अनुनाद अणु को स्थायित्व प्रदान करता है क्योंकि अनुनाद संकर की ऊर्जा किसी भी विहित संरचना की ऊर्जा से कम होती है, है ना। ये याद रखना कि जो अनुनाद अणु है वह स्थायित्व प्रदान करता है, क्यों? क्योंकि अनुनाद संकर की ऊर्जा जो भी उनकी कैनोनिकल फॉर्म्स या फिर विहित संरचना होती है उनकी ऊर्जा से कम होती है। अनुनाद के कारण आबंधों के लक्षण औसत मान प्राप्त करते हैं। इस प्रकार O3 अणु में अनुनाद संकर रूप तीन की ऊर्जा कैनोनिकल रूप एक तथा दो की ऊर्जा के मान से भी कम होती है, है ना। अनुनाद के कारण जो आबंध है उनके लक्षण औसत मान प्राप्त करते हैं, जैसे कि हमने ओजोन में देखा था कि जहाँ पे जो O3 अणु है उसमें उसका जो अनुनाद संकर है वह कैनोनिकल रूप या फिर विहित संरचनाओं की ऊर्जा के मान से भी कम होती है अनुनाद संकर की ऊर्जा। ठीक है, हम देखते हैं कुछ भ्रांतियां, अनुनाद संकल्पना से संबंधित कई भ्रांतियां, इनका निवारण आवश्यक है, आपको स्मरण रहेगी। देखो अनुनाद संकल्पना है, इससे जुड़ी हुई कुछ भ्रांतियां भी हैं जिन पे अभी हम देखेंगे कि देखो वास्तव में विहित संरचनाएं का कोई अस्तित्व नहीं होता, है ना, जो अभी हमने देखी ना, जैसे ये है, है ना, तो ये क्या है, विहित संरचनाएं हैं, इनका कोई अस्तित्व नहीं होता। अस्तित्व होता है सिर्फ जो संकर, अनुनाद संकर के बाद जो आती है, है ना, सिर्फ अनुनाद संकर के बाद जो आ, आ, जो निरूपित जो संरचना होती है सिर्फ वही होती है, ठीक है। ऐसा नहीं होता कि अणु कुछ समय के लिए किसी विहित संरचना के रूप में उपस्थित रहता है, जबकि अन्य समय किसी दूसरी विहित संरचना को अपनाता है, ठीक है। इनका बीच में कुछ नहीं होता, जो होता है वो सिर्फ रेजोनेंस हाइब्रिड या फिर विहित संरचनाएँ होती। विहित संरचनाएँ नहीं पाई जाती, जो कि पाया जाता है वो है सिर्फ अनुनाद संकर की, जो सिर्फ वही संरचनाएँ पाई जाती है। और ऐसा भी नहीं होता कि अणु जो है वह कुछ समय समय के लिए किसी विहित संरचना में रहे और कुछ समय बाद किसी और विहित संरचना में रहे, क्योंकि ये पाई ही नहीं जाती। ये सिर्फ निरूपण करने के लिए है ना, सिर्फ दिखाने के लिए कि ऐसी स्थिति भी हो सकती है, हम इन्हें निरूपित करते हैं। विहित संरचनाओं में चलावयवों, कीटो तथा इनोल के मध्य पाए जाने वाले साम्य जैसा कोई साम्य नहीं होता, ठीक है। विहित संरचनाओं में कीटो तथा इनोल के मध्य पाए जाने वाले साम्य जैसा भी कोई साम्य नहीं होता। वास्तविक रूप में अणु की केवल एक संरचना होती है जो कि विहित संरचना की अनुनाद संकर होती है, उसे केवल एक लुईस संरचना द्वारा प्रदर्शित नहीं किया जा सकता, ठीक है। तो याद रखना ये हम जो देख रहे थे है ना, ये विहित संरचनाएँ नहीं होती, जो होता है वो होता है सिर्फ अनुनाद संकर या फिर रेजोनेंस हाइब्रिड, ठीक है। इतना समझ आ गया तो हम आगे चलते हैं। अब हम देखेंगे आबंध ध्रुवणता, जो कि आपकी पुस्तक में 4.3.6 पर दिया हुआ है। जब सहसंयोजी आबंध दो समान परमाणुओं के बीच, जैसे कि H2, O2, Cl2, N2 तथा F2 के बीच बनता है, तब संयोजी इलेक्ट्रॉन युग्म दोनों परमाणुओं द्वारा समान रूप से आकर्षित होते हैं, है ना। इलेक्ट्रॉन युग्म जो है वह दोनों परमाणुओं के द्वारा समान रूप से ही आकर्षित होगा, क्योंकि दोनों के दोनों जो अणु हैं, जो परमाणु हैं, वो दोनों एक ही हैं। जैसे H2 में हाइड्रोजन हाइड्रोजन, O2 में ऑक्सीजन ऑक्सीजन, क्लोरीन में क्लोरीन क्लोरीन, है ना। इसके परिणाम स्वरूप इलेक्ट्रॉन युग्म दो समान नाभिकों के ठीक मध्य में उपस्थित होता है। इस प्रकार प्राप्त आबंध अध्रुवीय सहसंयोजी आबंध कहलाता है, ठीक है। इसके विपरीत HF जैसे विषम परमाणुक अणु में दो परमाणुओं के बीच संयोजित इलेक्ट्रॉन युग्म फ्लोरीन की ओर विस्थापित हो जाता है, क्योंकि फ्लोरीन की विद्युत ऋणात्मकता हाइड्रोजन की अपेक्षा अधिक होती है, है ना। तो ये है अध्रुवीय सहसंयोजी आबंध, जिनमें जो इलेक्ट्रॉन युग्म है वह दोनों के मध्य में होता है, दोनों परमाणुओं के। परंतु जैसे कि HF में देखा जाता है, इन अणु में जो दो परमाणु है, जैसे H और F दो परमाणु है, इनमें जो फ्लोरीन है वह इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी तरफ ज्यादा आकर्षित करता है। क्यों? क्योंकि फ्लोरीन की विद्युत ऋणात्मकता हाइड्रोजन की अपेक्षा अधिक होती है। इस प्रकार निर्मित HF आबंध एक ध्रुवीय सहसंयोजक आबंध है। ये क्या है? ध्रुवीय, और जिनमें बीच में हो, मध्य में हो, वह अध्रुवीय, ठीक है, इसे याद रखना। तो चलो ध्रुवण के कारण ऐसे अणु में द्विध्रुवण आघूर्ण, जिसे हम डाइपोल मोमेंट के नाम से जानते हैं, उत्पन्न होता है, ठीक है। द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, इसे हम म्यू से निरूपित करते हैं। ये होता है आवेश गुणा आवेश पृथक्करण की दूरी, ठीक है। और इसकी जो मात्रक है उसे हम डी बाय से निरूपित करते हैं, जैसे डी भी लिखते हैं, ठीक है। और वन डी का मतलब होता है three point three three five six four into दस की घात माइनस तीस सी एम, है ना। यहाँ सी क्या है, कूलाम है तथा एम मीटर है। इसके अलावा द्विध्रुव आघूर्ण एक सदिश राशि है, ये क्या है, एक सदिश राशि है या फिर वेक्टर यूनिट है, ठीक है। समझ आ गया, तो हम चलते हैं, अभी हम कुछ देखेंगे, ठीक है। बहुपरमाणुक अणुओं में द्विध्रुव आघूर्ण केवल आबंधों के अपने द्विध्रुव, जिन्हें आबंध आघूर्ण कहा जाता है, पर ही निर्भर करता है, ठीक है। जो बहु, देखो एक बार इसे हम पढ़ लेते हैं। जैसे बहुपरमाणुक अणु है, है ना, उनमें जो द्विध्रुव आघूर्ण है वह केवल आबंधों के अपने द्विध्रुव, जिन्हें हम आबंध आघूर्ण कहते हैं, उन पर ही निर्भर करता है। अपितु यह विभिन्न आबंधों की स्थानिक व्यवस्था पर भी निर्भर करता है। ऐसे में द्विध्रुव अणु के विभिन्न आबंधों के द्विध्रुव आघूर्ण अणु के विभिन्न आबंधों के द्विध्रुव आघूर्ण का सदिश योग होता है। देखो क्या, जैसे हम यहाँ देखते हैं, मान लीजिए हमारे पास ये जल है, एच टू है, है ना, तो इसमें दो हाइड्रोजन है और एक ऑक्सीजन है। क्योंकि ऑक्सीजन की विद्युत ऋणात्मकता ज्यादा है, इसलिए ऑक्सीजन जो है इलेक्ट्रॉन युग्म अपनी तरफ खींचेगा, इस आबंध में भी और इस आबंध में भी। तो मान लीजिए जो इसकी दिशा है वो कुछ इस प्रकार से है, है ना, एच ओ एच के बीच का जो आबंध है उसमें जो इलेक्ट्रॉन युग्म है वह ऑक्सीजन कुछ इस तरीके से खींच रहा है, ऐसे ही यहाँ पे भी ऑक्सीजन इस तरीके से खींच रहा है। तो अब जो परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण होगा वह क्या होगा, इन दोनों का क्या होगा, इन दोनों का सदिश योग होगा या फिर वेक्टर सम होगा, है ना। तो ये और ये इनका जब वेक्टर सम होगा तो उसकी दिशा कुछ इस प्रकार आएगी। तो यह है आबंध द्विध्रुव और यह है परिणामी द्विध्रुव आघूर्ण, है ना। और कुल द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है, इसका क्या होगा, जल का mu equals to one point eight five D, और डी हमने देखा था, डी क्या है, three point three three five six four गुणा दस की घात माइनस तीस सी एम, है ना। तो इसका हम गुणा कर देंगे तो हमें मिलेगा six point one seven into ten S to the power minus तीस सी एम, या फिर छह पॉइंट एक सात गुणा दस की घात माइनस तीन सी एम, ठीक है। सी क्या है, कूलम, और एम है मीटर, ठीक है। इतना समझ आ गया, तो हम आगे चलते हैं। अब देखिए बी ई एफ टू के लिए द्विध्रुव आघूर्ण का मान शून्य होता है, है ना। जैसे कि अभी हमने एच एफ देखा, तो एच एफ में क्या है, फ्लोरीन हाइड्रोजन को अपनी तरफ खींच रहा है, है ना, क्योंकि जो फ्लोरीन है वह ऑक्सीजन हाइड्रोजन से अधिक विद्युत ऋणात्मक है, है ना। ऐसे जब हमने एच टू ओ में देखा तो एच टू ओ में भी ऑक्सीजन जो इलेक्ट्रॉन युग्म है उन्हें अपनी तरफ खींच रहा है हाइड्रोजन के साथ दोनों आबंधों में। क्यों? क्योंकि ऑक्सीजन की जो विद्युत ऋणात्मकता है वह हाइड्रोजन से ज्यादा है। ऐसे हम बी एफ टू में देखते हैं तो बी और एफ में अगर देखें तो फ्लोरीन की जो विद्युत ऋणात्मकता है वह बेरिलियम से ज्यादा है, फिर भी जो इनका द्विध्रुव आघूर्ण का मान है वह शून्य होता है। क्यों? क्योंकि ये बी एफ टू है, मतलब बी और इसके एक एक एकल एकल आबंध है फ्लोरीन और फ्लोरीन के साथ, है ना, तो बी एफ और एफ, तो ये हो गया बी एफ टू। ऐसा इसलिए होता है कि इस अणु में दो समान आबंध द्विध्रुव विपरीत दिशा में होते हैं तथा एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त कर देते हैं। क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि बी है, ए एफ है, एफ है, है ना, तो फ्लोरीन के साथ आबंध ये है और एक आबंध ये है। तो अगर हम इसे इलेक्ट्रॉन युग्म को देखें तो फ्लोरीन और बेरिलियम के बीच में जो आबंध है तो फ्लोरीन इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी तरफ खींचेगा और ये फ्लोरीन भी इलेक्ट्रॉन युग्म को अपनी तरफ खींचेगा। तो ये जो ये जो दोनों है वह विपरीत दिशा में है, है ना, तो इसका प्रभाव और इसका प्रभाव ये क्या है, विपरीत दिशा में है, इसलिए ये एक दूसरे के प्रभाव को समाप्त कर देते हैं। अंततः बी एफ अणु का कुल द्विध्रुव अणु कितना, आघूर्ण कितना, डाइपोल मोमेंट जो है वह शून्य होता है। ठीक है, इतना समझ आ गया। तो हम आज के लिए इतना ही रखते हैं। आज हमने उदाहरण नंबर 4.3, फिर उदाहरण नंबर 4.4 और अंत में आबंध ध्रुवणता क्या होती है इस पे चर्चा की, और ये आपकी पुस्तक में 4.3.6 पर है, तो एक बार देख लीजिएगा। बाकी अगले भाग में हम आबंध ध्रुवणता है ना थोड़ा है, मतलब अभी हम आगे का और पढ़ेंगे। उसके बाद संयोजकता कोश इलेक्ट्रॉन युग्म प्रतिकर्षण सिद्धांत जो कि आपकी पुस्तक में 4.4 पर दिया हुआ है, इस पे भी चर्चा करेंगे। ठीक है, तो मिलते हैं अगले भाग में। धन्यवाद, थैंक यू.